है लो केट्स गुट मॉर्निंग हावर यू आल आज हम क्या करने वाले हैं आज हम मैस में काउंटिंग सिखेंगे और काउंटिंग में कौन सा नंबर सिखेंगे नंबर 1 फॉर 14 लेट्स टाक्ट पैरेंट्स अब आप बच्चों को मैस की वर्क बुक निकालके दीजिए ओके निकाली सबने ठीक है अब हम आके चलते हैं अब आपको मैस की वर्क बुक में पेज नंबर 42 ओपन करना है ठीक है किया 42 पेज नंबर पर कौन सा नंबर है नंबर है 1 फॉर 14 ठीक है यहां आपको सबको क्लास वर्क दिख रहा है ने पैरेंट्स आप यहां पे क्लास वर्क पे आज की डेट डाल दीजिए कौन सी डेट है आज 1 एट 18 मन्थ 12 डिसेंबर 2020 ओके यह हमारा क्या है यह हमारा सी डवल्यू है मिन्स क्लास वर्क चलो अब देखिए आपको बिटर यह डॉर्ट दिख रहा है ठीक है इस डॉर्ट से हम ऐसे स्टेंडिंग लाइन बनाएंगे तो यह क्या बना नमबर वन ठीक है यह डॉर्ट जो है इस डॉर्ट से हमें स्लेंटिंग लाइन स्लिपिंग लाइन और स्टेंडिंग लाइन तो यह बना हमारा 1, 4, 14 ठीक है आपको आता है ना 4 बनाते है आपने पहले सिखा है ना वन भी सिखा है, फॉर भी सिखा है, ठीक है, हम करें आगे प्रक्टीस, ठीक है, ये कौन सा नमबर है, वन, ये फॉर, वन, फॉर, फॉर्टीन, ठीक है, standing line, one, starts a slanting line, slipping line, standing line, one for fourteen, standing line, slanting line, sleeping line, standing line, one for fourteen, standing line, one, slanting line, slipping line, standing line, one for fourteen, standing line, slanting line, slipping line, standing line, ये बना four, one for fourteen, ठीक है, अब आगे करें प्रेक्टीस हो, ठीक है, ये क्या है, which number is, yes, this is number one, and number four, one for, क्या हुआ, बोलो, fourteen, very good, standing line, slanting line, slipping line, standing line, one for fourteen, standing line, 1 for fourteen, आगें बोलो, स्वीस है, वे आगे करेंब आगे, करेंगे, हैं अगे, standing line, slanting line, sleeping line, standing line, one for fourteen, standing line, slanting line, sleeping line, standing line one for fourteen यह क्या हुआ हमारा यह हमारा class work हुआ क्या लिखा हमने इसमें one for fourteen parents यहाँ पे homework का heading दिया हुआ है उसी पे आप date डाल दिजी आज की जब भी आप homework करवा रहे हैं उसका date डाल दिजी है and one for fourteen ऐसा यहाँ पे complete करना है बच्चो आपको ठीक है everyone open your notebook सबने अपना notebook open किया good अब हम क्या करेंगे parents इसमें भी class work का heading डाल के आपको date लिखना है चलो बच्चो देखो इदर यह कौन सा number है यह है number fourteen one for fourteen कितना ना कौन सा number यह one for fourteen आज हम को इसी की practice करना है ठीक है देखो यह मेरे पस कितने सारे box हैं करें हम count इस बॉक्स को ओके चलो 1-2-3-4-5 6-7-8-9 वन जीरो टेन वन वन इलेवन वन टू ट्वेल वन थ्री थर्टेन वन फॉर फॉर्टेन हाव मैनी बॉक्स? कितने बॉक्स हैं मेरे पास? वन फॉर फॉर्टेन ठीक है? तो आज हम किस नंबर की प्रेक्टिस करेंगे? हम प्रेक्टिस करेंगे वन फॉर फॉर्टेन की चलो इधर देखो यह क्या दिख रहा है? आपको डॉर दिख रहा है इस डॉर्ट से हम करेंगे स्टेंडिंग लाइन ठीक है? इस डॉर्ट से हम करेंगे स्लेंटिंग लाइन स्लिपिंग लाइन standing line one four fourteen okay standing line one slanting line sleeping line standing line one four fourteen standing line slanting line sleeping line standing line one four fourteen वन के लियम बनाएंगे standing line तो ये बना हमारा number 1 and slanting line slipping line standing line 1 for 14 standing line slanting line slipping line standing line 1 for 14 standing line slanting line slipping line standing line 1 for 14 standing line 1 for 14 अब विदाउट हम dots के प्राक्टिस करेंगे 1 for 14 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 विखा बच्चो आपने भी ऐसे 1 for 14 अब हम क्या कर रहे हैं आपे without doubt बना रहे हैं ठीक है आपको भी ऐसे प्राक्टिस करना है 4 for 14 1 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 for 14 क्या लिखा है हमने आज notebook में 1 for 14 विखा है हमने आज अपने आप लोग नेक्स पैच पे यहाँ पे HW डालके याने होमबग डालके आज की डेट डाल दीजीगा बच्चो को यहाँ पे आप हेडिंग दे दीजीए नमबर 14 बच्चो आपको इस पर प्रैक्टिस करना है और notebook कम्प्लेट करना है बच्चो बाई